अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप सब, खैरियत से हैं? saudi गवर्नमेंट की तरफ से बहुत ही अच्छी खबर दी गई है अजनबियों के लिए, मानव तस्करी करने वाले सभी लोगों के लिए स्पेशल नया कानून बनाया गया है। मतलब अजनबियों के लिए गुड news है, ठीक है। और गाड़ियों के लिए नियम बनाया गया है, जो भी ड्राइवर भाई उन लोगों के लिए। और मस्जिद में जो है लाइट वाइट चोरी को लेकर के अपडेट है। एक हफ्ते के अंदर में लगभग मस्जिद नबवी में उमरा पर आने वाले लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा है, इसके बारे में अपडेट दूंगा। india से अपडेट है और व्हाट्सअप बैन को लेकर अपडेट है india में, और एक लड़की का वीडियो वायरल है, और भी बहुत सारी news है। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साठ परसेंट लोग बिना सब्सक्राइब की वीडियो देख रहे हैं, आपने सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन दबा दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, पूरी वीडियो देख लीजिए लास्ट तक, ताकि आपको पूरी news मालूम हो जाए। सबसे पहले मैं बोलूँगा, अगर आप saudi अरब में काम करते हैं तो आप सबको हमेशा कोई ना कोई प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा होगा, नए नए में या फिर पुराने में। कभी कफ़ील की परेशानी, तो कभी कंपनी की परेशानी, कभी सुपरवाइज़र की परेशानी, कभी सैलरी टाइम से नहीं मिल रहा है, कभी आप saudi में पहुंच गए इकामा नहीं बन पा रहा है, आपका कफ़ील अच्छा नहीं है, राइट और रॉन्ग। अगर आपकी कोई भी एक तकलीफ़ है या कभी आपको लगा है तो एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ताकि मैं उस कमेंट को निकाल के ताकि मैं प्रॉपर एक वीडियो बना सकूँ, इसका आपने सॉल्व कैसे किया है। आइए news जानते हैं। जितने भी भाई हमारे अरब में काम करते हो फिलहाल देख लो, न्यूज़ saudi अरबिया है और न्यूज़ saudi अरब में क्या क्या हो रहा है। एक वीडियो ये वाला बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। इस वीडियो में कहा जा रहा है कि मेट्रो जो चल रहा है रियाद से, उस रियाद मेट्रो में एक लड़की ने एक ऐसा कपड़ा पहन रखा है। ये वीडियो ज़्यादा वायरल हो गया है। ड्रेस देखो, बाल देखो इसका, ठीक है, और ये देख लो, देख लो, देख लो, देख लो, जूम करके शेयर किया गया है स्पेशली, और इसको फ़ाइन भी लगा दिया गया है। आगे की अपडेट जानते हैं जी। india से अपडेट आ रही है, मोदी जी की तरफ से स्पेशली व्हाट्सअप को लेकर नया अपडेट दिया गया है। मोदी सरकार से नाराज़ हुआ व्हाट्सअप, दिल्ली हाई कोर्ट में कहा हम भारत छोड़ देंगे। व्हाट्सअप की धमकी, अगर यूजर्स के मैसेज की जानकारी देने के लिए मजबूर किया गया तो हम भारत छोड़ देंगे। india में जितने भी व्हाट्सअप यूज़र हैं, जैसे कि हमारे व्हाट्सअप में क्या डिटेल है, नहीं है, क्या है, नहीं है, तो मोदी सरकार जो चल रहा है, अगर व्हाट्सअप वाले को बोला जा रहा है कि हमें डिटेल दो, तो बोल रहा है कि हम व्हाट्सअप छोड़ देंगे, india से व्हाट्सअप लेकर के हम चले जाएंगे अपने देश, हम यहाँ व्हाट्सअप यूज़ नहीं कर देंगे, क्योंकि हमारी जो प्राइवेसी है, जो नियम कानून है, ये हम नहीं तोड़ने वाले हैं। जी हाँ, देखिए आगे क्या होता है। फ़िलहाल आज इलेक्शन था india में और अच्छी खासी वोटिंग हुई, बहुत बढ़िया। आगे इंशाल्लाह हम भी वोट करेंगे जब हमारा टाइम आएगा, तो जिस दिन वोट करूँगा उस दिन आपको फ़ोटो शेयर करूँगा। एक हफ्ते के अंदर में मक्का मदीना में लगभग साठ लाख से भी ज़्यादा लोग आए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह।
कहा जा रहा है कि पिछले साल के मुताबिक अगर देखा जाए तो तादाद बढ़ता जा रहा है। पहले बहुत सारे नियम्स लगे हुए थे, उन नियम्स को शॉर्ट करके शॉर्ट शॉर्ट शॉर्ट, सिर्फ पहले उमरा वीज़ा पर आते थे लोग, अब तो ट्रांजिट वीज़ा है, बहुत सारे वीज़ा उसका सिस्टम बना दिया गया है। और यहाँ पर सऊदी अरब में लोग अनलिमिटेड लोग आते हैं और आना जाना लगा रहता है। मौसम ऐसा हो गया है कि पहले हज सीज़न पर ही मक्का और मदीना में खूबसूरत लगता था, लेकिन अब हर दिन खूबसूरत लगता है, क्योंकि हर दिन लगता है कि सऊदी में हज हो रहा है। मक्का मदीना की बात कह रहा हूँ, क्योंकि उम्रा पर जाने वाले लोगों की संख्या, तादाद माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा हो गया है। छः मिलियन एक हफ्ते के अंदर में माशाअल्लाह हमारे मुसलमानों की तादाद अल्हम्दुलिल्लाह। अब आगे जो अपडेट शेयर करूँगा आप खुश हो जाओगे। यहाँ पर जो एक मीटिंग वाला फ़ोटो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये वाला फ़ोटो देख लो। ये news कल आई थी, मैंने आपको नहीं बताया, मैं अभी बता रहा हूँ क्योंकि लास्ट बताता हूँ क्यों। इसमें देखो सारे बैठे हुए हैं। कहा जा रहा है कि सऊदी अरब में मानव तस्करी के अपराध से निपटने के लिए कई नियम कानून बनाए जा रहे हैं। ज़्यादा लंबा इसको खोलूंगा पढ़ूंगा नहीं क्योंकि आपको समझ में नहीं आएगा। कहा जा रहा है कि मानव तस्करी मतलब सऊदी अरब में जो है प्रवासी भाई को जबरन काम करना, यौन शोषण करना, घरेलू काम का शिकार बनाना जाना, ठीक है, और उनको हेल्प नहीं करना, उनको मिलजुल के काम नहीं करना, ऐसे लोगों के लिए कानून बनाया गया है। मानव तस्करी में पाए जाने वाले लोगों को पंद्रह साल की जेल और वन मिलियन रियाल तक का जुर्माना, दोनों सज़ा दी जा सकती है। कहा जा रहा है कि सऊदी अरब के किंगडम में प्रवासी समुदायों में, प्रवासी लोगों में, गैर मुल्की लोगों में तस्करी सबसे ज़्यादा खतरे का एक घंटी बन चुका है। इसलिए जागरूकता बढ़ाने के लिए इकतालीस प्रशिक्षण कार्यक्रम किए जा रहे हैं। इकतालीस तरीके के नए कार्यक्रम किए जा रहे हैं जिसमें हर तरफ से श्रम बाज़ार में अजनबियों के लिए सहायता की जाएगी। यहाँ पर बहुत सारी बातें शेयर की गई है और देख लो। मानव तस्करी को लेकर के इन्होंने एक कैंपेन चलाया था जिसमें सात मिलियन सत्तर लाख से भी ज़्यादा कर्मचारी लोगों ने वो सिग्नेचर किया है कि इसको सही किया जाए। सऊदी अरब में ज़्यादातर लोग जो काम करते हैं अजनबी काम करते हैं, उन अजनबी को हमेशा कोई ना कोई प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है और ये प्रॉब्लम का सॉल्व बहुत मुश्किल से हो पाता है। कभी-कभी तो मुश्किल तो छोड़ो, जेल में बैठे बैठे लोग चार चार साल दस दस साल लग जाता है। इस तरीके के नियम कानून बनाए जा रहे हैं जो भी कोई कफील कंपनी वाला किसी अजनबी को हरासमेंट करता है या परेशान करता है, कुछ भी करता है, तो इन पर कानून की नकेल कसी जाए और इनको ज़्यादा से ज़्यादा मदद की जाए। तो बेस्ट ऑफ लक है सऊदी के मंत्री का जो इन सब चीज़ों पर ध्यान दे रहे हैं और ये बहुत ही ज़्यादा सऊदी अरब में हो रहा है। मानव ट्रैफिक, मानव बोलते हैं जो अजनबी को काम करते हैं, हरासमेंट करने वाले की बातचीत हो रही है। तो गुड news ये है कि इन्होंने हर चीज़ों को बारीकी से ध्यान दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह आगे बहुत सारे लोगों को हेल्प होगा इन चीज़ों से और हो सकता है तो नया कानून बनाया जाए इस पर एक इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह हंड्रेड परसेंट देखना। आगे की news जानते हैं। जिद्दा में एक सौ तिरसठ लोगों पर कार्रवाई की गई है जो कि खाने पीने का सामान बेच रहे थे और रास्तों पे सामान वामान बेचने का दुकान लगा रखे थे, इन सब को हटाया गया है। और कोई भी तरीके का खाना वाना बेचने से पहले आपके पास परमिट होना चाहिए। आगे स्कूल की अपडेट आ रही है। saudi अरब में जो भी गाड़ी चलाते हैं स्कूल वाला, पाँच हज़ार तक का चालान आ जाएगा आपको। पच्चीस अप्रैल से नया नियम लागू किया गया है। अगर आपका गाड़ी चलाते टाइम अगर आप मोबाइल चलाते हो, फ़ोन इस्तेमाल करते हो, तो दो हज़ार रियाल का जुर्माना लग जाएगा। अगर कोई भी सऊदी आपको मोबाइल चलाते देख लेगा गाड़ी पे, बस में, स्कूल बस में, तो दो हज़ार रियाल का फ़ाइन आ जाएगा, ठीक है। और कहा जा रहा है कि नियम कानून को तोड़ने से पहले ध्यान रखना, इक्यासी तरीके के नए नियम बनाए गए हैं स्कूल बस के लिए। तो हमारे बहुत सारे अजनबी भाई, मैं उनने उनसे बात भी करी है, बहुत सारे स्कूल में काम करते हैं हमारे अजनबी भाई, तो ध्यान रखना नया नियम ऐड किया गया है, फ़ाइन तगड़ा ऐड किया गया है। और जो परमिट वर्मिट गाड़ी का एक्सपायर होगा तो अपने कफील को बता देना कि आपकी गाड़ी का काम वाम जो भी मांग रहा है देख लेना। आगे मस्जिद से बिजली चोरी हो रही है, देखो ये टाइल का फोटो पे घेरा लगा हुआ है, मस्जिद से बिजली चोरी होकर के बाहर की तरफ गया, देख रहे हो, तो इनको अरेस्ट किया गया है। आगे बस चालकों के लिए नया नियम एक समान है सभी लोगों के लिए, चाहे स्कूल बस हो चाहे वो सऊदी की कोई बस हो, सभी लोगों के लिए एक नियम है, नियम कानून फॉलो करना है वरना आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। आगे की अपडेट india से, तो भाई india इन kuwait से अपडेट है। स्पेशली kuwait में अब हिंदी भाषा में आपको कहा जा रहा है kuwait की अरबी आबो हवा में अब रोज़ गूंजने लगेगी हिंदी। तो भाई स्पेशली एफएम चालू किया जा रहा है ब्रॉडकास्ट के लिए स्पेशली, और यहाँ पर kuwait सरकार ने हिंदी भाषी कर्मचारी के सांस्कृतिक दर्द को समझा है और दर्द पर राहत का फाहा रखने के लिए कोशिश की है। तो भाई आपका रेडियो चालू हो चुका है saudi अरब नहीं kuwait के अंदर में, स्पेशली dubai में भी चालू है अब, तो आपका kuwait में भी चालू हो चुका है। आगे ये वीडियो शेयर कर दी है आपको मैंने, और लास्ट अपडेट यहाँ पे शेयर करूँगा। कल मैंने अपडेट शेयर की थी आप सबको, आज इन्होंने फिर से news शेयर किया है कि अगर अगर मिनिस्ट्री ऑफ हज की तरफ से ऐलान किया गया है कि बहुत सारी जगह पर प्रचार लगाया जाता है कि सस्ता हज पैकेज हम बेच रहे हैं, ऐसे लिंक से बचें, फ्रॉड स्कैम से बचें, वरना आपका पैसा जा सकता है, और ऐसे फेक फर्जी लोगों से सावधान रहें। हम दो तीन कमेंट की बात करेंगे। जावेद भाई, हम नया वीज़ा का काम करवा रहे हैं और हमें एजेंट कह रहा है कि आपका वीज़ा लगने में दो से तीन महीने का टाइम लगेगा। भाई उसका वीज़ा नहीं होगा, इसके लिए टाइम लगा रहा होगा। तो मेडिकल आप अपना देख लेना उस हिसाब से, और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करो जो भी एजेंट हो या ट्रैवल एजेंसी वाला हो उसको बोलो भैया मुझे हैंड टू हैंड वीज़ा चाहिए, घर जाना है। ऐसा मत सोचना मैं मुंबई आया हूँ, मुझे हैंड टू हैंड यहीं से घर जाने की ज़रूरत नहीं, मुझे बाहर भेज दो ताकि मैं अपना काम करूँ जा करके, घर पर बैठ के कोई फ़ायदा नहीं है। मेडिकल करा करके कहीं जाओ मत, अपने अपने लोकेशन पर रहो और कोशिश करो कि मेडिकल होते ही दस से बारह दिन के अंदर आपकी फ़्लाइट हो जाए तो जल्दी अच्छा रहता है, वरना ये लोग डीले करते हैं, आपका पैसा खा जाते हैं। और ध्यान रहे आपको कोई पैसा पे नहीं करना है, मुफा उफा लग जाए, मुफा के टाइम पे थोड़ा बहुत पैसा दे दो, जब तक आपका वीज़ा स्टाम्प ना हो आपको दस हज़ार से बीस हज़ार से ज़्यादा पैसा देना ही नहीं है, ध्यान रखना। क्योंकि नियम कानून के तहत अगर आपका काम सुपर फास्ट कर रहा है तो आधा पैसा आप दे सकते हो। इस पर मैं काम कर रहा हूँ, मैंने बड़ा प्रोजेक्ट है यार बाहर भेजने वाले लोगों के लिए, लड़का लड़कों लोगों के लिए बाहर भेजना बहुत डिफ़िकल्ट काम है, इस पर वर्क करना बहुत हार्ड है, इसलिए मुझे टाइम लग रहा है क्योंकि ये एक काम नहीं, आसान नहीं है बाहर भेजने का काम। इसलिए मैं सारा सेटअप सोच रहा हूँ, दुकान खोलने, ऑफिस खोलने के मैं हैंड टू हैंड खोल लूँ, लेकिन नियम को थोड़ा सही करना पड़ेगा ताकि आपके साथ मैं हंड्रेड परसेंट उतारूँ, हंड्रेड परसेंट अपना दे सकूँ आप सबके लिए, स्पेशली बाहर भेजने को लेकर के। तो वर्क कर रहा हूँ, आप सबकी बहुत हेल्प की ज़रूरत है, थोड़ा रीच आउट हो हमारा वीडियो। और आपसे लास्ट में बोलूँगा, हमारे मोहल्ले में मस्जिद है, उस मंजिल की दो मंजिल का काम करवाना है। अब तक मेरे पास में टोटल अमाउंट आया है जो भी आप लोगों ने मुझे भेजा है रमज़ान के टाइम पे मस्जिद डोनेशन का, यहाँ पे पूरा पोस्ट लिखा हुआ है मेरे मोबाइल में, लगभग तेरह हज़ार नौ सौ सैंतीस रुपये के आसपास आया है, जो कि मैं यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। पिछली वीडियो मैंने थोड़ा आगे बता दिया था, सोचा था मेरे अंदाजे से शायद पैसा आ चुका होगा पंद्रह हज़ार के आसपास, लेकिन जब मैंने आज जोड़ा है तो इतना ही पैसा आया है। अगर आप लोग मस्जिद पे डोनेट करना चाहते हैं, हेल्प करना चाहते हैं, हमारे मोहल्ले में मस्जिद है माशाल्लाह, अल्लाह का घर बनाना चाहते हैं, थोड़ा बहुत जो भी हो, दस रियाल, पाँच रियाल, दो रियाल, एक रियाल, जिसको जो हो सके फ़ोन पे आप कर सकते हो, स्कैन कर लेना, मेरा स्कैनर आ रहा होगा, यूपीआई नंबर आ रहा होगा, अगर आप भेज सकते हो तो प्लीज़ मेरी मदद हो जाएगी। हमारे मोहल्ले में बहुत सारा काम होना है, इकट्ठा होना है पैसा, तभी हम आगे कोई इसको अच्छे से इस्तेमाल कर पाएंगे, वरना पैसा तो रखा हुआ है। प्लीज़ मदद कीजिए, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।